सलामु आलेकुम मैं हूरुकईया आप देख रहे हैं प्यारी दुकईया का किच्छन आज मैं आपके साथ बेकरी स्टाइल आलमेंट केक की रेसिपी शियर कर रही हूं जो के थोड़ा सा डिफरेंट होता है लो कॉस्ट इसलिए बनता है ये क्योंकि हम इसको बटर से रिप्ल आएंगे यतना फ्लैट सर्विस कैसे आया है और हम लोग अगर बेकरी में केक देखते हैं टी केक्स तो बहुत जादा फ्लेवर्स अब तो आ चुके हैं मैं इस केक के अंदर एक सीरप को हम पूर करते हैं जिसकी वजह से इसका मॉइस्चर उसी तरह इसके अंदर बरकरार है यह पंजा दिन तक खराब नहीं होता है बहुत मॉइस्ट सूपर सॉफ्ट और बहुत लो कॉस्ट यह रेसिपी है और इसको हम बनाएंगे बहुत इजी मेथट के साथ बहुत असान रेसिपी है इन्शाला आपको यह रेसिपी बहुत पसंद आएगी तो चलिए स्टार् की भी टाइमिंग बता दूंगी और इसे मैं पतीले में बेक कर रही हूं ग्रैम्स और कप्स दोनों में बता दूंगी ताकि आप लोग के लिए बहुत असानी हो जाए तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज किस रेसिपी को बिसमिल्ला रह्मानी रहीं यहां पर मैंने नाइन érioरियदा के लिए दू का के लाली यहां पर है मैदा मैंने तूफिस्टी ग्रेम और कप्स में होगा टू कब एक क Katy रहें तो हमें यहां इसे दू से तीन बार ऑर यडी कर ना होता है रा अगिये चाहँ आपप्स यहां पर मेने पास है 15 ग्राम बेकिंग पावडर मैं बताँ तो आप देखेगा यह टेबल स्पून भर कर वन टेबल स्पून और हाफ टी स्पून है तो मत डरा करें जितनी रेसिपी में जितनी भी बेकिंग पाउडर या बेकिंग सोडर रिक्वाइर होता है उतनी ही रेसिपी आपके साथ शेयर की जारी होती है तो यहां पर मैंने बेक ज़्यादा जरूरी होता है यहाँ पर मैंने अच्छे तरीके से दो से तीन पर मैदे को छान लिया है बेकिंग पाॉडर के साथ अब यहाँ पर मैंने एड कर दी है टू फिफ्टी ग्राम अंड एक अंडे हैं जो के हमारे पास है छे अंडे मतलब एक अंडा जो था वो 47 ग्र करना है वो room temperature पर आ जाएगा slab पे रखने के बाद उसे freezer में रख देना है पांच मिनट के लिए पांच मिन बाद बाद बाहर निकाल के फिर से room temperature पे आप रखोगे और 4 टेबल स्पून तक इसके अंदर oil add कर देना है ठीक है हमने oil add कर दिया और यहां पर अब हम इसे अच्छा आप किसी भी company का बटर यूज कर सकते हैं आप इसके अंदर salted unsalted कोई सब भी बटर ले सकते हो ठीक है तो वन टेबल स्पून एट कर दिया इससे क्यों होगा एकदम से टेस्ट बटर का आएगा लेकिन हम लोगों ने साथ जो है ना इसके बटर essence भी यूज करना है जो के और यह add करने के बाद इसके अंदर बिल्कुल नहीं पता चलेगा कि आपने इसको घी में बनाया है या बटर में बनाया है तो इस तरीके से हमने इसको अच्छे तरीके से melt कर लेना है यह step मैं इसलिए पहले कर रही हूँ आपको भी पहले करना है ताके जब तक हम अंडों क इसको बीट करेंगे यह अब ग्रूम पर आ चुका होगा तो यहां पर देखे मैं अच्छे तरीके से mix कर लिया oil और घी और बटर और essence अब अच्छी तरह mix हो चुका है अब मैंने वो side पे रख लिया अब एक बावल लिया बावल में किसी किसम का पानी वगरा नहीं होना च पीस लें दानेदार चीनी मत यूज करें बहुत टाइम लग जाता है बीट करते करते अकसर जो बचिया उनके बीटर जितने ज्यादा अहवी नहीं होते है तो फिर तो बहुत ज्यादा टाइम लगता है तो कोशिश करिएगा इस रेसिपी के लिए आप लोग चीनी को अच करना से 12 मिनट तक इसको अच्छे से बीट करना है ताके बहुत अच्छा से यह बीट हो जाए अंडे जितने अच्छे बीट होंगे उतना जबर्दस हमारा केक बनेगा सारे स्टेप जो हैं बहुत ज्यादा फॉलो करना आप लोग को जरूरी है तब ही एक चीज बनती है ज साथ साथ मैं four差不多spoon जो मैंने मेल्किया था और साथ मैंने घी gran概 किया था वह वला मिक्सर जो अच्छे से सदे जाएंगे और एड करते जाएंगे तो यहां पकर यह देखें के से मीक्स कर लोग और mix कर लूगी और थोड़ा-दोड़ा एड कर दूगी अगर अगर अपक लेकिन इतनी ज्यादा स्पीड में मैंने स्पेचुला को नहीं मिक्स किया चलाया था इसके अंदर तो इसको आपने दिहान रखना है अच्छे से बस मिक्स करना है कट एंड फोल के मैथड से और यहां पर जो है ना मैं जो अपने मैथड से करती हूं वह भी बहुत अच्छा यह बेक्री स्टाइल का मैथड था तो यह जो इस तरह से भी सही बनता है तो हमने इस तरह से सारा वटर और गी और सारा मिल्क वगरा एड कर दिया आप मैसे नाइन प्रॉपर बीट कीजेगा अंडो को ताकि अच्छा सा फ्लफी हो जाए क्योंकि हमारे जो है ना यह सिक्स एग है तो मैंने इसके ओपर ड्राय आप कुछ भी फ्रूट्स डाल सकते हैं नट्स डाल सकते हैं आल्मेंड बादाम पिस्ता कुछ भी आप लोग इसके उपर डाल आप लोगों ने इसे बेक करना है तकरीबन 40-45 मिनट लग सकते हैं यह 45 मिनट भी लग सकते हैं तो यहाँ पर मेरा थोड़ा सा रणिंग था जिसकी वज़ा से जो है ना यह जो भी उपर मैंने ड्राय नट्स वगरा लगाए थे वो बीच में श्रिंग हो चुके हैं तो बहुत स्ट्रोंग और अच्छा सा शूगर सीरप बना लिया इससे क्या होगा इसके एक ही शेल्फ लाइफ और बढ़ जाएगी टेस्ट बहुत अच्छा हो जाएगा मोइसर इसके अंदर बहुत अच्छा लॉक हो जाएगा और यह इसी तरह जब भी हम इसे कट करेंगे इ साइट्स पर लगा दें ताके बिल्कुल बैलेंस हो जाएगे एक पता भी नहीं चलता कि श्रिंग होके सारे बीट में आ चुके थे ऐसा कुछ भी नहीं होता यह देखें यह इक आईडिया है कभी कोई चीज इस तरह सी हो जाए तो आप लोग इस तरह भी कर सकते हैं उसके संसरे अफिड Keizer इस पनी कोई सब्सक्यार कर सकते हैं तो कि कभी कभी चीजएं कोई महँगी हो जाती है कोकी सस्ती रहती है किसी एरिया में फरक होता और कोई विक्रीज जो होती जाधा स्टेंडर्र रे यह रे़ी होती है कुछ नॉर्मल रेट पे देरी होती है को इससे कम रेट में आप लोगों ने अपना जब ख़ओं बिजनेस करोगे ना तो आप लोगों ने खुद ही अपना रेर्स बनाना होता है देखना होता है कि हमारी चीज़े क्योंके अब सर्दियां होंगी तो अंडे महंके हो जाएंगी गभीं में फिर निकालेंगे हमेशा चाहिए क्रीम वर्क कर रहे हैं चाहिए आप लोग पिज़ा वगएरा बना रहे हैं चाहिए कुछ भी ब्राउनी तक बना रहे हैं आप में सब रेट्स पहले लिख लेने हैं सारे इंग्यूजिन जो आपने यूज किये हैं फोर पेस्ट्री बन रही है फोर ब्राउनी बन रही है सिक्स ब्राउनी बन रही है उसके बाद गैस और बिजदी का थोड़ा सा एड़ कर देने पैसे फिर अपने मेहनत रख लेनी आपने बॉक्स जो बोट जो चीज़ें यूज कर रहे हैं और यह सबसे असान मेतड है तो आई होप मेरे इस वीडियो से आप लोगो हैल्प मिली होगी मिलते हैं क्यूं और बहुत ही आसान रेसिपी के साथ इसके को जरूर ट्राइ कीज़ेगा और मुझे फीडबैक दीज़ेगा मैं भी एक मीनी कोर्स करवारी हूं बच्चियां घर पे आएंगी इन्शाला ताला सीखने के लिए तो वो सारी वीडियोस भी आपके साथ शेयर करूंगी क्योंकि बच्चियां हैं तो मैं उनके लिहासे बहुत असान असान से टिप्स दोंगी तो मैं आपके साथ भी शेयर करूंगी इन्शाला मिलते हैं यू रेसिपी के साथ अला हाफिज